ओके, तो आज का आपका टॉपिक है non aqueous titration. आज अपन डिटेल स्टडी करने वाले हैं कि non aqueous titration होता क्या है, ठीक है। साथ में अपन देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर है जो कि अफेक्ट करते हैं non aqueous titration को। लेक्चर इंपॉर्टेंट है, बेसिकली इस लेक्चर से दो मार्क्स का क्वेश्चन आता है, पर अगर क्वेश्चन एक्सटेंड हो जाता है तो पाँच मार्क्स का भी आ सकता है कि non aqueous titration को अच्छे से एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। अगर आपको पुराने लेक्चर की नीड है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है, नोट्स डाउनलोड करने हैं, पीडीएफ डाउनलोड करनी है, तो मैंने टेलीग्राम की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं आज के टॉपिक non aqueous titration.
तो देखो, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले अपन उसकी इंपॉर्टेंस देख लेते हैं। जो non aqueous titration है वो आपको Pharmacy के सेमेस्टर एग्जाम में पाँच मार्क्स में पूछा जाएगा, ठीक है। तो लेक्चर को ध्यान से सुनना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। कभी-कभी सिर्फ दो मार्क्स में पूछ लेते हैं non aqueous titration होता क्या है, सिंपल डेफिनेशन पूछ लेते हैं, ठीक। तो चलो स्टार्ट करते हैं non aqueous titration. तो देखो, सबसे पहले बात करते हैं कि non aqueous titration की ज़रूरत हमें क्यों पड़ी, ठीक है। क्यों हम एक्वस titration के अलावा करनी पड़ रही है हमें non aqueous titration, ऐसा क्यों? तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था न्यूट्रलाइजेशन कर्व में कि वीक एसिड और वीक बेस के केस में अपन ने वहाँ चार केस देखे थे। तो एक केस ऐसा आता है वीक बेस और वीक एसिड, ठीक है। तो इसमें जो अपने को शार्प एंड पॉइंट नहीं मिलता एक्वस titration में, इसलिए हमें करनी पड़ती है non aqueous titration. तो जिसने लास्ट लेक्चर नहीं देखा देख सकता है न्यूट्रलाइजेशन कर्व का, मैंने प्लेलिस्ट के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो अगर मुद्दे की बात करूँ मैं तो non aqueous titration की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि वीक एसिड वीक बेस का जो ग्राफ है, titration का जो कर्व है, वो हमें एक्वस मीडियम में उसका शार्प एंड पॉइंट, मतलब अच्छे से एंड पॉइंट नहीं मिल पा रहा था, तो हमने लिया non aqueous titration किसके लिए, वीक एसिड और वीक बेस के लिए। तो ये आप लिख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लेनेशन हो गया non aqueous titration का, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी डेफिनेशन हो गई है, देखो मैंने यहाँ पे लिखी हुई भी है, they use for the titration of weak acid and weak base, ठीक। क्यों कर रहे हैं, because we need sharp end point, क्योंकि हमें एक्वस में नहीं मिला था, ठीक। और उन सब्सटेंस के लिए भी कर सकते हैं जो कि एक्वस मीडियम में सोल्यूबल नहीं है, जो कि वाटर मीडियम में सोल्यूबल नहीं है, उन सब्सटेंस के लिए भी हम क्या करेंगे, non aqueous titration करेंगे। अब जैसे एग्जांपल देखूँ मैं वीक एसिड वीक बेस का, तो देखो acid anhydride, acid halide, amino acid, carboxylic acid, ये सब वीक एसिड है, ठीक है। वीक बेस जैसे नाइट्रोजन कंटेनिंग हेट्रोसाइक्लिक्स, ठीक है, क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड, तो ये सारे वीक बेस है। तो आगे देखते हैं इसके फैक्टर अफेक्टिंग के कौन-कौन से फैक्टर जो हैं अफेक्ट करते हैं अपनी non aqueous titration को।
तो चलो देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर है जो कि अफेक्ट करते हैं non aqueous titration को। तो देखो सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पे टेम्परेचर, ठीक है। टेम्परेचर किस तरह से अफेक्ट करता है देखते हैं। तो एक बात ध्यान रखना, जो नॉन एक्वस सॉल्वेंट होता है ना, उसका कॉफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन ज़्यादा होता है एक्वस सॉल्वेंट से, या फिर आप बोल लो वाटर से, एक ही बात है, एक्वस या वाटर। तो जो कॉफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है वो नॉन एक्वस सॉल्वेंट का ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू वाटर, ठीक है। अगर स्मॉल चेंज भी होता है, स्मॉल डिफरेंस भी आता है, तो उसकी वजह से एरर आ जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। Standardization and titration should be performed at same temperature, और अगर आप नहीं करोगे तो एरर आ जाएगा, आपका नॉन aqueous titration ख़राब हो जाएगा। तो आपको लगभग सेम टेम्परेचर पे ये दोनों परफॉर्म करने हैं, स्टैंडर्डाइजेशन और titration. अब देखो यहाँ पे फॉर्मूला दे रखा है आपको, तो देखो फॉर्मूला काफ़ी ईजी है। सबसे पहले आपको लिखना है वीसी, ठीक है। वीसी क्या है? करेक्टेड वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट, ठीक। उसके बाद आपको लिखना है वी। वी क्या है? वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट मेजर। आप इसको ऐसे याद रखते हो, वीडियो कॉल करते रहते हो ना, तो वीसी लिख देना, सीधी सी बात। क्या है? करेक्टेड वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट, और वी क्या है? वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट मेजर, ठीक है। और ब्रैकेट में लिखना one plus zero point zero zero one one, जितने ज़ीरो उतने वन है पीछे, zero point zero zero one one, T one minus T two. तो ये फॉर्मूला है। टी वन क्या है कि temperature at which titrant was standardize, हम टाइट्रेंट को किस टेम्परेचर पे स्टैंडर्डाइज कर रहे हैं वो है टी वन, और टी टू क्या है? Temperature at which titration was carried out, ठीक है। ऐसा टेम्परेचर जिस पे titration हो रही है, और टी वन क्या है? ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे हम टाइट्रेंट को स्टैंडर्डाइज कर रहे हैं। तो ये है फॉर्मूला, ठीक। आगे देखते हैं और कौन-कौन से फैक्टर है जिस पे अफेक्ट होता है या जिससे अफेक्ट होता है हमारा non aqueous titration. तो देखो और भी फैक्टर है, जैसे नेचर ऑफ सॉल्वेंट, सॉल्वेंट का नेचर किस टाइप का है, ठीक है। सॉल्युबिलिटी कैसी है, जो सब्सटेंस को हम टाइट्रेट कर रहे हैं उसकी सॉल्युबिलिटी कैसी है, ठीक है। एटमॉस्फेरिक सी ओ टू, तो ये कुछ फैक्टर है जिसकी वजह से अफेक्ट होता है non aqueous titration. अब अपन देखने वाले हैं कि यार नॉन aqueous titration में अपन एंड पॉइंट कैसे निकालते हैं। तो देखो दो मेथड है, या तो आप पोटेंशियोमेट्रिक मेथड लगाओ, ठीक है, या फिर आप यूज़ कर लो indicator, with the help of indicator आप निकाल सकते हो एंड पॉइंट, या फिर आप पोटेंशियोमेट्रिक titration कर सकते हो, ठीक है। तो एक बात और मैं बता देता हूँ एंड पॉइंट निकालने से पहले कि हम सॉल्वेंट को किस तरह से सिलेक्ट करें, हमें कैसे पता लगेगा कि ये सॉल्वेंट अच्छा है। जैसे एक्वस में तो पानी हो गया, ठीक है, वहाँ तो सिलेक्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है, पर जो नॉन aqueous titration कर रहे हैं हम, वहाँ पे हमें सॉल्वेंट तो सिलेक्ट करना पड़ेगा ना। एक्वस में तो पानी हो गया यहाँ पे, पर नॉन एक्वस में हम जो सॉल्वेंट सिलेक्ट कर रहे हैं वो किस बेसिस पर सिलेक्ट कर रहे हैं, उसमें क्या-क्या खास बात होनी चाहिए, तो देखते हैं। देखो कौन-कौन सी खास बात उसमें होनी चाहिए। तो देखो मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, जैसे सॉल्युबिलिटी ऑफ सैंपल, सैंपल की सॉल्युबिलिटी अच्छी होनी चाहिए, नेचर ऑफ सैंपल, नेचर सही होना चाहिए, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो है ज़्यादा होना चाहिए। हम जो सैंपल यूज़ कर रहे हैं नॉन aqueous titration में उसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। वो हमें आसानी से एंड पॉइंट दे दे, अच्छा एंड पॉइंट दे दे।
Should give sharp end point, मतलब अच्छा एंड पॉइंट दे दे, जल्दी एंड पॉइंट दे दे वो सॉल्वेंट जो हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ज़्यादा महंगा ना हो, नॉट एक्सपेंसिव, इजीली प्यूरिफाइड मतलब आसानी से प्योर हो जाए, ठीक है। लो टॉक्सिसिटी मतलब ख़राब कम हो एक तरह से, ठीक है। तो ये सब जो फैक्टर है इनको देख के हम हमारे सॉल्वेंट को सिलेक्ट करते हैं non aqueous titration में। ये सारे फैक्टर होने चाहिए उसमें, ठीक है। आप कभी भी कोई भी चीज़ लेने जाओगे तो सब फ़ायदा देखोगे कि यार ये सस्ती भी है, अच्छी भी है, ठीक है। तो उसी तरह से हम सॉल्वेंट को सिलेक्ट कर रहे हैं non aqueous titration में। अब चलो देखते हैं एंड पॉइंट कैसे निकालेंगे इंडिकेटर की मदद से। तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है with the help of indicator we find end point in non aqueous titration. तो मैं एग्जांपल देने वाला हूँ कि कौन-कौन से इंडिकेटर होते हैं और कैसे कैसे मीडियम में वो कैसे कलर देते हैं। तो देखो सबसे पहला है क्रिस्टल वॉयलेट। ये इंडिकेटर जो है ये एसिडिक मीडियम में ग्रीन कलर देगा, बेसिक मीडियम में वॉयलेट। उसके बाद बात करें ए के बाद कोमा है यहाँ पे नेप्थोल बेंजीन। ये जो नेप्थोल है ये डार्क ब्लू देगा एसिडिक मीडियम में और बेसिक मीडियम में देगा सिर्फ ब्लू, ठीक है। तीसरा इंडिकेटर है ऑरेसिड ब्लू। ये जो है पिंक कलर देता है एसिडिक मीडियम में और ब्लू कलर देता है बेसिक मीडियम में, ठीक। चौथा है क्विनलिडीन रेड। अब इसका नाम ऐसा ही अजीब सा है, ठीक है। तो ये एसिडिक मीडियम में कलरलेस होता है और जो बेसिक मीडियम में उसमें देता है ये मैगेंटा कलर, या फिर आप बोल लो रेडिश पर्पल, ठीक है। मैगेंटा को हम क्या बोलते हैं, रेडिश पर्पल, ठीक। तो ये था आज का आपका लेक्चर non aqueous titration का। अब नेक्स्ट लेक्चर में अपन देखने वाले हैं सॉल्वेंट्स होते क्या हैं। तो ये जो सॉल्वेंट लेक्चर की लिंक है ये आपको इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। मैं अलग से दे दूंगा सॉल्वेंट लिख के, तो आप जस्ट उसको क्लिक करके अगला लेक्चर देख सकते हो। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you. I hope आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। अगर आपको और भी कोई टॉपिक से रिलेटेड डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.